जज ना बनती तो मेरे को लगता है मैं प्रैक्टिस ज़रूर कर रही होती। बचपन से था कि लॉ करनी है बट ये नहीं था कि लॉ में आगे क्या करना है। तो मैंने कहा चलो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी भी है कि एक बार ही दे के देख लेते हैं तो इस करके बस। मेरे सर की गाइडेंस और कोचिंग इतनी ज़्यादा अच्छी थी, मेरे को लगता है ये फर्स्ट रैंक जो है ना सिर्फ उनकी वजह से है कि हार्ड वर्क और फियरलेसनेस मतलब बिना डर के पेपर देने जाना, बिना डर के इंटरव्यू देने जाना, आई बिलीव वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है।
यूथ को यही कहना चाहते हो कि डरना नहीं, बिंदास रहो।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो अभी आप जज बन गई या अभी इसमें और कुछ अ, जैसे स्टेप्स बाकी हैं?
अभी जैसे सिलेक्शन हो गई है, इसके बाद अपॉइंटमेंट लेटर आएगा, फिर एक साल की ट्रेनिंग रहेगी जुडिशियल एकेडमी में, उसके बाद हमें डिस्ट्रिक्ट्स मिलेंगे जहाँ पे we will work as judicial officers.
जी।
Jan Hetaishi. TRP नहीं भरोसा आपका।
नमस्कार, सत श्री अकाल, मरहबा। सो शहर लुधियाना, जी हाँ, कारोबारी शहर जिसकी उड़ान खाली कारोबार में ही नहीं बल्कि आज यहाँ का जो स्टूडेंट है, युवा है, वो एजुकेशन को लेके भी इतना सजग हो चुका है कि उसको पता है कि उसे करियर में कहाँ जाना है। जी हाँ, ऐसी ही एक शख्सियत से आज हम आपको मिलाने जा रहे हैं और खुद भी मिलने जा रहे हैं। नाम है अभिधा गुप्ता। जी हाँ, ये वो नाम है जो पिछले दिनों सुर्खियों में बना, पूरे देश भर में चर्चा हुआ, क्योंकि अभिधा वो लड़की है जिन्होंने हरियाणा सिविल जो सर्विसेज हैं यानी कि जुडिशरी में खाली पास आउट नहीं किया पहली बार में अटेम्प्ट में, बल्कि पहला स्थान भी सिक्योर किया। सो परिवार में बहुत खुशी का माहौल है और हमें भी खुशी है कि हम भी आज एक ऐसे बच्चे को, ऐसे युवा को जानते हैं जो जुडिशरी में जो है अ, उन्होंने अपना नाम कमाया है और छोटी सी उम्र में हम सबसे पहले उनके अ, उन्हें कॉन्ग्रेचुलेशंस करते हैं जी, बहुत बहुत congratulations।
Thank you so much sir, thank
congratulations इसलिए भी कि आपने हमें एक जज की इंटरव्यू लेने के लिए भी अ, मौका दिया।
नहीं। नहीं नहीं सर, इट्स माय प्लेजर.
नहीं, तो मैम अ, कैसे ये सपना कब संजोया और कैसे ये साकार हुआ, कुछ इसके बारे में बताएँ।
मतलब मेरे को ये पता था बचपन से मेरे को लॉ करनी है क्योंकि मेरे नानी घर की तरफ सारे जुडिशियल सर्विसेज में ही हैं। मेरे खुद के नानू ही रिटायर्ड एज एडीजे, मेरे मामू और मासी अभी प्रेजेंटली एडीजे हैं, मेरे एक मामू प्रैक्टिस करते हैं और मेरे खुद के मॉम डिप्टी डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी है लुधियाना में ही।
जी। जी। अरे
तो ये मतलब बचपन से था कि लॉ करनी है बट ये नहीं था कि लॉ में आगे क्या करना है क्योंकि इतने सारे ऑप्शंस थे। फिर कॉलेज के पाँच सालों में मतलब मैंने डिसाइड किया कि चलो एक ये बहुत अच्छा ऑप्शन लग रहा है कि जुडिशरी का पेपर दे लेते हैं।
जी।
फर्दर मेरे डैड का ड्रीम था कि मैं ज़रूर दूँ। उन्होंने मतलब ऐसे नहीं कहा कि तू दे दे, तूने लगना ही है। उन्होंने कहा तू एक बार ये अटेम्प्ट करके दे कि मेरा बहुत मन है।
जी।
तो मैंने कहा चलो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी भी है कि एक बार ही दे के देख लेते हैं, तो इस करके बस।
जी। सो अ, जैसे आपने बताया कि डैड का सपना था और बहुत सारी चीज़ें, तो ये जहाँ तक हमें मालूम चला कि आपने फर्स्ट अटेम्प्ट में ही इतनी अच्छे अ, लोग क्लियर करना ही बहुत बड़ी बात मानते हैं और आपने तो फर्स्ट नंबर ले लिया। सो ये एक जैसे अ, कैसे कैसे प्रोसेस थे जब आपने ये अ, किया जुडिशरी का?
मतलब मेरे लिए भी मतलब मेरा भी एम था कि बस क्लियर करूँ।
जी।
कभी भी मतलब फर्स्ट रैंक तो मैंने सपनों में भी नहीं सोचा था।
जी।
इट्स जस्ट दैट कि मेरे सर की गाइडेंस और कोचिंग इतनी ज़्यादा अच्छी थी, मेरे को लगता है ये फर्स्ट रैंक जो है ना सिर्फ उनकी वजह से है।
जी।
क्लियर मैं किसी भी कोचिंग इंस्टीट्यूट से कर लेती बट फर्स्ट रैंक ना ले पाती, वो आई थिंक मेरे सर की वजह से है।
जी। जी।
उसके अलावा मतलब ये पास्ट वन ईयर इतना मतलब कंटिन्यूस हार्ड वर्क रहा है एंड वो भी मतलब हार्ड वर्क भी इतना हेक्टिक और स्ट्रेसफुल नहीं रहा, क्योंकि हमारे वहाँ पे कोचिंग में इतना मतलब हँसी मजाक वाला माहौल रहता है ना कि सुबह नौ बजे आके बैठ जाओ, बस डिस्कशंस हो रही है।
ओके।
कभी भी ये नहीं हुआ कि इस पेपर के लिए ये पढ़ रहे हैं, वहाँ पे बस नॉलेज इकट्ठी की जाती है।
मतलब उन्होंने इसको एजुकेशन को या टेस्ट को हवा नहीं बनाया, एक फ्रेंडली एटमॉस्फेयर में किया।
बिल बिल्कुल।
आप कहते हो कि उसके कारण शायद आप इस चीज़ को अचीव कर पाए।
बिल्कुल, मतलब यहाँ पे ना ऐसे नाइन टू फाइव क्लासेस नहीं है या बुक्स नहीं रेकमेंड होती, वहाँ पे सिर्फ बातें होती हैं कि कोई कुछ आज पढ़ाया, कोई कुछ पढ़ाया, वो डिस्कस होता है, इन डेप्थ डिस्कशन होती है।
बिल्कुल ठीक है।
तो ये होता है कि वो चीज़ कॉन्शियसली मेरे को नहीं याद रहेगी, है ना, कि मैंने ये चीज़ पढ़ी थी। जब वो क्वेश्चन सामने आता है, ये होता है कि हाँ क्लास में इसके ऊपर पूरी डिस्कशन हुई थी, तो वो सब चीज़ें याद आती हैं, तो वो बहुत एडेड एडवांटेज रहता है हमें।
अभिधा जी, मैं एक चीज़ जानना चाहूँगा, वैसे तो लड़कियों से उम्र नहीं पूछी जाती पर थोड़ा सा आजकल मॉडर्न है, तो क्या मैं जान सकता हूँ?
अ, मेरी एज ट्वेंटी फोर ईयर्स है।
ट्वेंटी फोर ईयर्स। तो मैं अ, मेरा मकसद ये था पूछने का कि जी अक्सर हमने देखा कि अ, हम बहुत सारी चीज़ों में फैमिली में रियलाइज़ करते हैं, शायद आपके साथ भी हुआ, बचपन में ही ना बच्चों पे थोप दिया जाता है जी तूने तो यही बनना है, तूने तो यही बनना है, ठीक है। तो आप पे भी ऐसा कोई प्रेशर था मेंटली कि नहीं ये बनना है, या मतलब खुद ये चूज़ किया, कैसे कब दिमाग में आया कि, और अगर आया भी, आपने बताया चौबीस साल की एज है, चौबीस साल की एज में इतना इवेल्युएट कर लिया कि हमें पता भी लग गया कि हमें करियर में यही स्ट्रीम जानी है और जज ही बनना है।
हाँ जी। मतलब मेरे को कभी भी प्रेशर नहीं था, बहुत खुली छूट थी जो नहीं नहीं सच।
डर के तो नहीं बोल रहे, सच बता दो, आप तो जज हो, अब तो आप फैसला खुद ही कर सकते हैं।
नहीं नहीं, बिल्कुल भी नहीं, पक्की बात, मतलब मेरे को बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं, मतलब खुली छूट थी।
पक्की बात है, देख लो कोई मम्मी पापा किसी से डर हो।
मैंने बल्कि जैसे बच्चों का बहुत पेरेंट्स का ये भी रहता है कि लॉ करनी है तो ह्यूमैनिटीज़ ले लो, मैंने कॉमर्स ली थी क्योंकि मेरे को अपने ऑप्शंस वाइड ओपन रखने थे, तो इस करके फिर क्या कहते हैं मैंने कॉमर्स की।
जी। जी। हम्म,
फिर भी मेरे को लगा कि हाँ लॉ करनी चाहिए क्योंकि बचपन से नानी घर में छुट्टियों में मैं चेम्बर्स जाती थी अपने मामू के साथ, तो मेरे को इस करके ये बहुत वो रहती थी कि मैं जाऊँ वहाँ लॉ ही करूँ।
हम्म, जी। जी।
फिर उसके बाद मैंने जब ये डिसीजन भी लिया ना कि मेरे को जज बनना है, मेरे को पेपर की तैयारी करनी है, तो मैं बहुत एप्रीहेंसिव थी कि पता नहीं क्लियर होगा कि मेरे में वो चीज़ें हैं भी जो एक जज को चाहिए।
जी। हम्म, हम्म,
तो जब मैं एक साल सर <coughs> पूरा एक साल सर के पास थी, मेरे को मतलब वहाँ बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस मिला। मेरे को ऐसा लगता है कि जितनी मेरी ग्रूमिंग कॉन्फिडेंस एक ये एक साल में हुई है ना, पूरे इतने <coughs> 24-25 सालों में नहीं हुई थी कि सर ने मतलब वो ना एक ऐसे इंसान है, मतलब आप उनसे मिलोगे ना कि वो आपको पहचान लेते हैं कि आपको इस चीज़ की ज़रूरत है, आप ये कर सकते हो, आपको इस पे वर्क करना है।
अरे वाह! जी।
तो वो मेरे को बहुत अच्छा कि उनको मेरे पे कॉन्फिडेंस है, मैं कर सकती हूँ, तो हाँ मैं मतलब कर सकती हूँ, वो वाली चीज़ है।
ओके। मैम आप लगातार बार बार सर की बात कर रहे हैं, हमारे में भी क्यूरियोसिटी हो रही है कि ये सर कौन है? आफ्टर ऑल कौन से ऐसी शख्सियत हैं जिन्होंने आपको इतना मोटिवेट किया कि आप आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस इतना बढ़ा दिया?
अ, उनका नाम जीपी सर है, मतलब वो चंडीगढ़ में पढ़ाते हैं।
जी। जी।
तो मतलब उनका कोई भी फॉर्मल कोचिंग इंस्टीट्यूशन अभी तक नहीं था, उन्होंने अब स्टार्ट किया है लास्ट पंजाब के सक्सेस के बाद, पंजाब जुडिशरी के सक्सेस के बाद।
हम्म। जी।
मतलब वो <coughs> ऐसे बच्चों को पढ़ाते हैं जो कोचिंग फीस की, जो कोचिंग इंस्टीट्यूट्स की फ़ी है ना वो अफोर्ड नहीं कर सकते। उन बच्चों को फ्री में पढ़ाते हैं, उनको रहने के लिए जगह देते हैं, उनको खिलाते पिला, उनको क्या हमें ज़बरदस्ती खिलाते पिलाते, मतलब मैं ऐसे होती थी कि सर नहीं खाना, कि बहुत खा कर आई हूँ ये वो, मेरे को भी ज़बरदस्ती खिलाते थे, चाय पिलाते थे।
हम्म।
उन्होंने मतलब अपनी प्रैक्टिस छोड़ के बस ये शुरू कर दिया। उनकी पूरी फैमिली इसी चीज़ में डेडिकेटेड है।
अरे वाह!
सर सुबह नौ बजे आके बैठ जाते थे क्लास में, रात के चाहे <coughs> हम लोग थक जाते थे, सर नहीं थकते थे। सर का बस चले तो रात के बारह बजे तक क्लास चले वहाँ पे, ये वाली चीज़ है। उनके घर में बैठे रहो, किचन में जाके जो चाहिए वो बना लो, खा लो, वो वाली चीज़ है।
अरे वेरी गुड। तो बेसिकली जैसे मैं अभी आपने खुद बताया कि जो भी आप में आपकी पूरी जो ननिहाल है आ, वो आप सारे जुडिशरी में या कुछ ना कुछ लॉ में है, तो अब जैसे आप जज बने, हम इसको फिर आपका वो क्या कहते हैं, आपका वो माने कि आपके क्रेडेंशियल हैं या जीन्स ही ऐसे आ गए पीछे से अपने आप ही बन गए?
मतलब मेरे को लगता है जीन्स <coughs> जीन्स तो है ही है, दोनों तरफ से ही है जीन्स तो।
जी।
मेरे ग्रेट ग्रैंडफादर थे, वो भी लीडिंग लॉयर थे लुधियाना में, तो मेरे को लगता है जीन्स तो दोनों तरफ से ही आ गए।
जी। अच्छा। तो इसका मतलब मतलब हम ऐसे ही खुश हो रहे थे कि मतलब आप आपका कोई क्रेडेंशियल नहीं है, आपने तो बस एग्जाम में बैठ गए, पीछे से जीन्स ही ऐसे हैं कि अपने आप ही, है ना?
नहीं। मैं तो मैं तो यही मान लूंगी कि जीन्स है, because मतलब वो मैं सर ने पूरी कर दी, बस मेरे को तो जिसने जैसे जैसे बोला मैं वो करती आई, मेरे को ये लगता है।
जो छोटी बहुत ही कसर थी वो सर ने पूरी कर दी। जी। अरे वाह! अभिधा जी, मैं ये पूछना चाहूंगा कि अगर अभिधा जज ना बनती तो क्या होती?
अगर <coughs> जज ना बनती तो मेरे को लगता है मैं प्रैक्टिस ज़रूर कर रही होती, हाई कोर्ट में कर रही होती प्रैक्टिस, because मेरे को वो भी बहुत एक इंटरेस्टिंग प्रोफेशन लगता है कि तुम प्रैक्टिस कर रहे हो रोज़ तरह।
जी। जी। और लड़कियां तो वैसे ही बाय डिफॉल्ट कुदरती वो वकील होती हैं ना जी।
नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं, वहाँ पे अलग थोड़े स्किल्स चाहिए होते हैं, वहाँ पे इमोशन से नहीं ना चलता सिर्फ।
नहीं नहीं, बिल्कुल देखो स्किल्स तो लड़कियों में बाय डिफॉल्ट कुदरत की तरफ से होते हैं वकी- वकालत के, ठीक है, और उसमें एड ऑन हो गया जो पढ़ाई के साथ हमारा, तो वो डबल बेनिफिट हो गया, ठीक है ना जी।
वो वाली है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, मतलब प्रैक्टिस कर रही होती अगर अगर मैं जज ना बन पाती तो।
तो अगर मैं ये पूछूँ कि अभिधा जी की कुछ हॉबीज क्या है तो वो क्या है?
मेरी हॉबीज़ हैं पेंटिंग करना, मतलब मेरे को पेंट करना, डेकोरेट करना, ये सब बहुत अच्छा लगता है।
जी।
और एक अपने डॉग के साथ मतलब टाइम पास करना, मतलब मेरे को ऐसा लगता है जो लास्ट वन ईयर जितना भी स्ट्रेसफुल था, ये दो चीज़ें थी जो करके मेरे को थोड़ा ये लगता था कि हाँ I am relaxed कि चलो अब आगे के लिए तैयार कर सकती हूँ मैं।
जी। ओके। और सबसे ज़्यादा जैसे फैमिली में आपने बताया मम्मी पापा तो और कौन कौन है फैमिली में?
मेरा एक यंगर ब्रदर है, वो भी लॉ ही कर रहा है एंड हमारा एक पेट है सिम्बा बस।
जी। अच्छा मतलब अब ये सोच लिया कि ब्रदर को भी हमने जज ही बनाना है तो सारा सारी जुडिशरी घर में ही ले आनी है।
हाँ जी। नहीं नहीं।
मम्मा पहले ही आप बता रहे हो लीगल में है ठीक है उसके बाद आप भी और पापा क्या करते हैं आपके?
नहीं। मेरे पापा प्राइवेट जॉब करते हैं ओसवाल ग्रुप में यहाँ पे और रिंकेश गुप्ता जी।
जी क्या नाम है उनका? अच्छा जी ठीक है जी।
हाँ जी।
सो मैं अगर पूछूँ तो आपकी सबसे ज़्यादा बॉन्डिंग किसके साथ है फैमिली में?
मेरे मॉम के साथ। हाँ जी।
अच्छा ऐसा क्या है मम्मा कैसे इंस्पायर करती हैं क्यों?
मतलब एक तो यही है कि मतलब मेरे को ऐसा लगता है मेरे मॉम उस जनरेशन में है जहाँ पे बहुत कम लेडीज़ वर्क करती हैं और इतनी अच्छी पोस्ट पे करती हैं, तो मेरे को ये लगता है कि हाँ वो बहुत इंस्पायरिंग चीज़ है।
जी।
और एक चीज़ थी, मेरे मॉम बचपन से मेरे को कहते थे कि तेरे साथ औरों की शादियाँ हो जाएंगी, मैं तेरी तब तक नहीं कराऊंगी जब तक तू सेटल नहीं हो जाती, खुद को माने नहीं लग जाती। तो वो एक चीज़ थी कि हाँ ये बहुत वो लगती है कि कभी भी किसी पे डिपेंडेंट नहीं हो आप, तो वो वाली चीज़ थी।
जी। तो अभिधा जी मैं पूछना चाहूँगा जैसे अभी आपने एग्ज़ाम क्लियर किया तो अभी आप जज बन गई या अभी इसमें और कुछ जैसे स्टेप्स बाकी हैं?
हाँ जी। अभी जैसे सिलेक्शन हो गई है, इसके बाद अपॉइंटमेंट लेटर आएगा, फिर एक साल की ट्रेनिंग रहेगी जुडिशियल एकेडमी में, उसके बाद हमें डिस्ट्रिक्ट्स मिलेंगे जहाँ पे we will work as judicial officers.
जी। जी। तो जैसे आपने हरियाणा में चूज़ किया हरियाणा क्यों? हमारे पंजाब में मतलब क्या लगता था कि हमारे पंजाब के जजेस वहाँ पे एग्ज़ाम नहीं दिया या क्या हुआ?
मतलब ऐसे कोई चॉइस नहीं थी, एम था जुडिशियल ऑफिसर बनना है, तो किसी भी स्टेट में बनो, मेरे को उसमें कोई चक्कर।
तो वही तो मैं कह रहा हूँ पंजाब क्यों नहीं हमने चूज़ किया?
मतलब मैं जब कॉलेज से पास आउट हुई तो सबसे पहला पेपर ही हरियाणा का आया, तो बस ये दे दिया इस करके।
ओके।
ये मतलब मेरा फर्स्ट पेपर था, फर्स्ट अटेम्प्ट था।
तो वो ओके।
हाँ जी।
और अगर जैसे आपने बताया कि ऐसे ऐसे अब आप जुडिशरी में जाएँगी तो आगे अभी जैसे आप को जो पोस्टिंग मिलेगी first posting I hope so junior जज की मिलेगी तो एंड आफ्टर दैट जैसे आप जैसे जो सीनियर जज होता है जैसे अभी जूनियर अदालत में फिर उसके बाद फिर दूसरे में हाई कोर्ट में और तो ये आगे का प्रोसेस कैसे रहता है?
हाँ जी, हाँ। हाँ जी। हाँ जी। हाँ। ये जैसे जैसे वैकेंसीज होती रहती हैं, एज आपकी बढ़ती रहती है, हर पोस्ट के लिए आपको एक पर्टिकुलर एज चाहिए, पर्टिकुलर क्रेडेंशियल्स चाहिए, उसके अकॉर्डिंग प्रमोशंस होती रहती हैं।
ओके। सो होप सो आपने वो सारी चीज़ें भी स्टडी कर ली होंगी क्योंकि अब तो अब वो कहते हैं ना पहले एक लड्डू मिल जाए तो फिर आदमी सोचता है अब बड़ा भी तो सुप्रीम कोर्ट तक जाने का पूरा ख्वाब सोच लिया होगा अब तो रहा।
हाँ। ख्वाब तो सबका ही होता है, मेरे को लगता है जो भी लॉ करता है सुप्रीम कोर्ट का ख्वाब तो सबका ही होता है।
जी। बिल्कुल।
तो देखो।
तो हम आ, आपके ऑटोग्राफ आज ही लेके रख लें या तब आप देंगे पहचानेंगे हमें?
नहीं नहीं, तब भी पहचानूंगी पक्का से, पक्का से।
पक्की बात है।
हाँ जी।
ठीक है। तो अगर मैं ये पूछूँ कि अभिधा की कोई ऐसी विश जो वो अ, लगता है कि जैसे आगे की चीज़ में लाइफ में और पूरा करना चाहती है जैसे अ, अभी जज बन गए तो स्टडी ख़त्म या अभी आगे स्टडी भी कुछ ऐसा भी है?
हाँ जी। अभी मैं करंटली एलएलएम परस्यू कर रही हूँ, उसके बाद अगर अपॉर्चुनिटी मिली तो पढ़ाई तो आई थिंक मैं कंटिन्यू रखूँगी रखूँगी।
मतलब पढ़ाई के शुरू से शौक है।
हाँ जी, मतलब कह सकते हैं कि कंटिन्यू रखूँगी, मतलब ऐसे फ्री टाइम वाला वो पसंद।
नहीं ऐसे मैं मैं ये समझता हूँ जैसे वो पढ़ाई करने का अ, मकसद क्या है कि कोई और सीनियर पोस्ट जल्दी मिल जाएगी या मतलब पढ़ाई का एडिशनल कोई बेनिफिट है पोस्टिंग में या वैसे ही शौक के लिए?
हाँ जी। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, मतलब पोस्ट सबकी सेम ही चलती है, वो सब सेम चलता है, वैसे ही शौक है कि बस पढ़ते रहो, डिग्री एक एक्स्ट्रा होने में कोई I don't think so हम रहता है, वैसे भी इन टच रहते हो आप अपने सब्जेक्ट के साथ, इस वजह से।
ओके। ओके। अ, अपनी तरफ से कुछ दर्शकों को कहना चाहेंगे आप? या वो यूथ जो अभिधा को आज आइडियल मान के अभिधा की तरह अ, बहुत इतनी यंग एज में लगता होगा कि बहुत सारे लोगों के लिए आज 24 साल की एक लड़की अभिधा गुप्ता दा अभिधा गुप्ता बन गई और उनके लिए मतलब बच्चों के लिए यूथ के लिए आइडियल बन गई।
बस आई हाँ जी। हाँ जी।
हो सकता है आपका ब्रदर भी आज आपको आइडियल मान रहा हो कि भाई मेरी सिस्टर ने ये कर दिया, अब उसके लिए आपने इतनी लकीर खींच दी कि उसको लकीर बड़ी खींचनी पड़ेगी।
<laughs> नहीं, मतलब आई बिलीव जो मेरे साथ वर्क किया है कि हार्ड वर्क और फियरलेसनेस, मतलब बिना डर के पेपर देने जाना, बिना डर के इंटरव्यू देने जाना, आई बिलीव वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, बिकॉज अदरवाइज कुछ ना कुछ तो लाइफ में हो ही जाएगा।
हम्म, हम्म,
अगर हम एक जगह डर लेके जाएंगे तो थोड़ा वो रहता है कि हम खरा, खुद ही खराब करके आते हैं चीज़, बस उसके अलावा।
बिल्कुल ठीक है। तो यूथ को यही कहना चाहते हो कि डरना नहीं, बिंदास काम, ठीक है।
बिल्कुल बिल्कुल।
और अभिधा का मतलब क्या हुआ?
अभिधा का मतलब होता है स्पष्ट उक्ति, संत।
बिंदास बोलने वाली है ना?
<laughs> हाँ जी, कह सकते हैं।
चलो thank यू, आपकी स्माइल बहुत अच्छी है, thank you.
Thank you so much.
So ये थे हमारे साथ दा अभिधा गुप्ता। अब इनको दा अभिधा गुप्ता इसलिए कहा जा सकता है क्योंकि बहुत अच्छा अटेम्प्ट किया है और कॉन्ग्रेचुलेशंस है हमारी Jan Hetaishi और यूटर्न की टीम की तरफ से एक बार दोबारा पूरे गुप्ता फैमिली को कि बच्चे ने पहली अटेम्प्ट में ना सिर्फ एक क्लियर किया है, जुडिशरी जैसा एग्जाम क्लियर किया है, बल्कि फर्स्ट रैंक लेना अपने आप में एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। देखते रहे, बने रहें Jan Hetaishi. धन्यवाद।